Hello and welcome to YCZ CLASSES. बच्चों आज के लेक्चर में हम डिटर्जेंट्स के बारे में पढ़ेंगे, जो कि हमारा मेन टॉपिक था सोप्स एंड डिटर्जेंट्स। तो सोप हमारा जो है वो पूरा हो चुका है, सोप वाला पार्ट इस टॉपिक का। अब डिटर्जेंट जो है वो बचा है, तो हम आज के लेक्चर में हम इस डिटर्जेंट वाले पार्ट को हम आज जो है वो क्लियर करेंगे, ठीक है। तो डिटर्जेंट्स क्या होते हैं, द ठीक है, the difficulty of washing clothes with the soap when the water is hard has been overcome by using another kind of cleaning agents called as detergents. देखो बेटा, एक्चुअली हम यहाँ पर भी क्या कहते हैं, डिटर्जेंट्स का कॉन्सेप्ट बताने के लिए हम ये कहते हैं कि जो डिफ़िकल्टी हमको क्लॉथ्स की वॉशिंग के लिए आ रही है सोप्स के द्वारा, ठीक है, और वो भी कब, सोप को इस्तेमाल करके हमको क्लॉथ्स की वॉशिंग पे डिफ़िकल्टी कब आती है, जब वाटर हार्ड होता है, ठीक है। तो उस समय इस डिफ़िकल्टी को ओवरकम करने के लिए, इसको दूर करने के लिए हम दूसरा डिटर्जेंट जो है, यानी दूसरा क्लीनिंग एजेंट जो है, दूसरा क्लीनिंग एजेंट कहेंगे हम, वो हम यूज़ करते हैं, ठीक है, इस दौरान में, जिसको हम डिटर्जेंट्स कहते हैं। तो डिटर्जेंट की डेफिनेशन जो है बेटा वो क्या है, a detergent is the sodium salt of a long chain benzene sulphonic acid. ये आप अपनी कॉपी पे लिखेंगे कि what are detergents. Detergents यानी अगर आप सिंपल एक डिटर्जेंट की बात करके बताएंगे, a detergent is the sodium salt of a long chain benzene sulphonic acid, और या फिर आप बताएंगे sodium salt of a long chain alkyl hydrogen sulphate which has cleaning properties in water, जिसकी मतलब क्लीनिंग प्रॉपर्टी जो है वो वाटर के अंदर मौजूद होती हैं। Examples of detergents are sodium N dodecyl benzene sulphonate and sodium N dodecyl sulphate. These are जिस जिनका फॉर्मूला आप यहाँ पे इस तरह से लिख सकते हैं, सोडियम डोडेसाइल बेंजीन सल्फोनेट ये कॉमन डिटर्जेंट है। इसमें आपने यहाँ पे याद रखना है कि सी एच टू, ये सी एच टू यूनिट जो है यहाँ पे सी एच टू का होल एलेवन, यहाँ पे आप सी एच थ्री लिखेंगे इस एंड से, और यहाँ पे सी सिक्स और एच फोर, ठीक है, S O three negative N A, ठीक है, सल्फोनिक ग्रुप यहाँ पे आप इस तरह से डालेंगे S O three negative N A positive. तो उसके बाद है सोडियम एन डोडेसाइल सल सल्फो सल्फेट, ठीक है, तो इसको आप लिखोगे इस तरह से C H three C H two का होल टेन सी एच टू और फिर से बॉन्ड करके S O four negative N A positive. तो ये भी एक अनदर डिटर्जेंट की एग्जांपल है। डिटर्जेंट्स आर आल्सो कॉल्ड, ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे आ रही है बेटा, डिटर्जेंट्स को हम इस नाम से जानते हैं सोप लेस सोप्स, ठीक है। डिटर्जेंट्स कभी आपको ये ऑब्जेक्टिव पूछा जा सकता है कि डिटर्जेंट्स को हम किस नाम से जानते हैं, तो सोप लेस सोप्स के नाम से हम इनको जानते हैं। कि यहाँ पे देखिए सोप लेस सोप मतलब कि डिटर्जेंट्स में हम, ठीक है, सोप की कोई बात ही यहाँ पर नहीं होती है, ठीक है, ये एक अलग सी अलग सी वैरायटी जो है वो क्लीनिंग एजेंट्स की हुआ करती है, ठीक है। तो इसलिए हम इनको सोपलेस सोप्स कहते हैं। Because though they act like a soap, ये मतलब अगर हम क्लीनिंग प्रॉपर्टी की, क्लीनिंग एक्शन की बात करेंगे तो वो सोप्स की तरह बिहेव तो करते हैं ज़रूर, but actually they do not contain the usual soaps like the sodium stearate और सोडियम ओलिएट और सोडियम पॉल्मिटेट एटसेट्रा, ठीक है। तो उन सोडियम, अ, मतलब उन सोप्स की तरह उनमें कोई, अ, जो है सोडियम, अ, साल्ट वगैरह जो है वो नहीं होता है। उसके बाद बेटा नेक्स्ट पार्ट जो हम डिटर्जेंट का पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे स्ट्रक्चर ऑफ डिटर्जेंट। तो so far as the structure of detergents is concern, the structure of a detergent molecule is similar to that of soaps. जिस तरह से हमने स्ट्रक्चर ऑफ सोप पढ़ा था, आपको याद होगा कि मैंने वहाँ पे बताया था कि सोप का मॉलिक्यूल जो है it consists of two parts, मतलब उसमें ना, आ, मतलब उसमें हमने कहा था एक आयोनिक पार्ट और दूसरा कहा था हमने नॉन आयोनिक पार्ट, ठीक है। एक यानी वाटर सॉल्युबल होता है, एक वाटर इनसॉल्युबल होता है। ठीक उसी तरह से हम यहाँ पर भी बताएंगे कि a detergent molecule also consists of two parts, a long hydrocarbon chain या ए लॉन्ग हाइड्रोकार्बन पार्ट बोल सकते हो आप, याद रखना आपने। लेकिन ये हाइड्रोकार्बन चेन या पार्ट जो होता है डिटर्जेंट का भी, ये नॉन आयोनिक पार्ट होता है विच इज़ वाटर रिपेलिंग। ये नॉन आयोनिक पार्ट जो है ये वाटर के साथ इनसॉल्युबल होता है, ये हाइड्रोफोबिक होता है, ये वाटर रिपेलिंग होता है, ये वाटर के साथ डिजॉल्व नहीं होता है, ये इनसॉल्युबल पार्ट होता है। And a short ionic part, ठीक है, जिसको हम जैसे सल्फोनेट ग्रुप कहते हैं, S O three negative N A positive, जैसे अभी आपने ऊपर देखा, तो ये शॉर्ट आयोनिक पार्ट होता है डिटर्जेंट वाले मॉलिक्यूल के साथ भी, जो कि होता है हाइड्रोफिलिक, ठीक है। इसका नेचर क्या होती है, हाइड्रोफिलिक। हाइड्रोफिलिक का मतलब होता है वाटर अट्रैक्टिंग, ये वाटर के साथ मतलब लो रखता है, लव रखता है, अट्रैक्ट होता है वाटर, इसको अपने अपनी तरफ खींचता है, अट्रैक्ट करता है, ठीक है। तो detergents can lather well even in hard water. ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ और आ रही है बेटा कि देखो आपको याद है कि हमें मतलब क्लीनिंग, अ, पर्पज़ के लिए cleaning action of soap with hard water जो है डिफ़िकल्टी, अ, आ रही थी, आ, आती थी, तो लेकिन वो डिफ़िकल्टी को हम ओवरकम, चूँकि हमने पहले ही आपको यहाँ पे बता दिया कि वो डिफ़िकल्टी ओवरकम होती है by the use of, uh, detergents you can say, but यहाँ पे हम डिटर्जेंट्स को जो है हार्ड वाटर के साथ भी इस्तेमाल करके, अ, जो है उनकी लेथर जो है वो, अ, आराम से हमें ज़्यादा से ज़्यादा देखने को मिल सकती है। मीन्स कि detergents can lather well even in hard water, मतलब डिटर्जेंट्स भी झाग कर सकते हैं और वो भी अच्छी खासी अमाउंट में अगर वाटर हार्ड भी हो तो, ठीक है। क-, मतलब सॉफ्ट वाटर में तो बनाते ही बनाते हैं, लेकिन हार्ड वाटर में सोप की लेथर जो है आपको मालूम है कि वो बहुत ही कम या फिर बिल्कुल नहीं आती थी, लेकिन डिटर्जेंट जो है वो हार्ड वाटर में भी लेथर करते हैं। क्यों, ये भी आपको पूछा जा सकता है कि why detergents can form lather easily even with hard water, explain. तो आप उसका आंसर कर सकते हैं because detergents do not form insoluble calcium और magnesium salts on reacting with the calcium ions. जैसे सकम जैसी चीज़ आपने पीछे पढ़ी थी कि यहाँ पे जो डिटर्जेंट्स हैं बेटा, डिटर्जेंट जो है वो कैल्शियम या मैग्नीशियम जैसे इनसॉल्युबल इनसॉल्युबल साल्ट्स के साथ रिएक्ट ही नहीं होता है, ठीक है, on reacting with the calcium ions and magnesium ions present in hard water. मतलब जो हार्ड वाटर में इम्प्योरिटीज़ होती हैं, ठीक है, कैल्शियम आयंस और मैग्नीशियम आयंस, उनके साथ जो इनसॉल्युबल कैल्शियम और मैग्नीशियम सॉल्ट होता है, ठीक है, उन, उन, उन कैल्शियम और मैग्नीशियम सॉल्ट्स, मतलब जो कैल्शियम और magnesium salt as an impurity आपको वहाँ पे हार्ड वाटर में प्रेजेंट होते हैं, उनके साथ बेटा डिटर्जेंट जो है वो रिएक्ट ही नहीं होता, ये नॉन रिएक्टिव नेचर का होता है डिटर्जेंट, ठीक है, because detergents do not form insoluble calcium, ठीक है, और मैग्नीशियम सॉल्ट, ये ना ही कोई इनसॉल्युबल कैल्शियम या मैग्नीशियम सॉल्ट बनाता है, कहाँ कब, on reacting with calcium ions and magnesium ions present in hard water. कि हार्ड वाटर में जो इम्प्योरिटी कैल्शियम और मैग्नीशियम आयंस हैं, उस हार्ड वाटर की कैल्शियम और मैग्नीशियम जैसी इम्प्योरिटीज़ के साथ ये डिटर्जेंट्स कंबाइन रिएक्ट ही नहीं होते हैं, कंबाइन ही नहीं होते हैं, और ये इस तरह की कोई कैल्शियम और मैग्नीशियम साल्ट्स बनाते ही नहीं हैं, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे हम कहते हैं कि ये अच्छी खासी लेथर जो है वो प्रोड्यूस करते हैं हार्ड वाटर के साथ। नेक्स्ट है detergents are made from long chain hydrocarbons obtained from petroleum. ये भी आपने याद रखना है कि डिटर्जेंट्स की जो मतलब फॉर्मेशन है, प्रोडक्शन है, वो लॉन्ग चेन हाइड्रोकार्बन से होती है, ठीक है, या फिर आप जनरली बोल सकते हो कि long chain hydrocarbons which are obtained from the petroleum source, ठीक है। उसके बाद है बेटा नेक्स्ट पार्ट जो है डिटर्जेंट्स से भी, वो है क्लीनिंग एक्शन ऑफ डिटर्जेंट्स। कि डिटर्जेंट्स जब हम इस्तेमाल करते हैं वो क्लीनिंग कैसे करते हैं, तो क्लीनिंग एक्शन कैसे होता है डिटर्जेंट्स का, तो cleaning action of deterge of a detergent is similar to that of a soap. जिस तरह से आपने क्लीनिंग एक्शन ऑफ सोप पढ़ा पीछे, वैसे ही क्लीनिंग एक्शन डिटर्जेंट्स भी करते हैं। That is detergent works by making the oil and grease particles of dirty cloth dissolved in water through the formation of micelle. कि जब हम एक डर्टी क्लॉथ को वाटर में डिसॉल्व करते हैं तो उस समय जो उस डर्टी क्लॉथ के मतलब जो वो ऑयल और ग्रीस पार्टिकल होते हैं डर्टी क्लॉथ के, वो वाटर में डिसॉल्व होते हैं। उनमें आपको पता है कि जो मतलब ऑयल होता है, ठीक है, वो किस चीज़ के साथ सोलेबल होता है, और जो वो ऑयली पार्ट होता है, ठीक है, वो किसके साथ जो है वो क्या बोलते हैं, वो डिज़ॉल्व होता है, ठीक है। वो हमने पहले आपको बताया है कि हाइड्रोकार्बन लॉन्ग चेन जो होता है वो, वो होता है हमारे पास नॉन आयोनिक, यानी वो वाटर इनसॉल्युबल होता है, और जो वहाँ पे शॉर्ट आयोनिक पार्ट होता है S O three negative N A positive जैसा, वो होता है हमारे पास आयोनिक पार्ट, और वो सॉल्युबल पार्ट होता है, ठीक है। तो through the formation of micelle. Detergents are usually used to make the You can say washing powders and the shampoos. और बेटा हम डिटर्जेंट्स को जो है आमतौर पे इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, वॉशिंग पाउडर्स के लिए हम इसको डिटर्जेंट को इस्तेमाल करते हैं, शैम्पूज़ वगैरह में हम इनको इस्तेमाल करते हैं और बेटर क्लीनिंग एजेंट्स इनको माना जाता है एज़ कंपेयर टू सोप्स। मतलब सोप्स के द्वारा, सोप्स के बरक्स में इनको अच्छा खासा क्लीनिंग एजेंट जो है वो डिटर्जेंट्स को माना जाता है। तो इस पे एक क्वेश्चन भी है यहाँ पे कि why detergents are better cleaning agents than soaps, क्यों हम डिटर्जेंट्स को बेटर क्लीनिंग एजेंट्स सोप्स के अगेंस्ट मानते हैं। तो answer is detergents are better cleaning agents than soaps because they do not form insoluble calcium and magnesium salts with hard water. बेटा वो जो स्कम आपने पढ़ा था पीछे कैल्शियम आ, मतलब सोप्स में, तो वहाँ पे जो हमने बताया था कि जो वो सोप मॉलिक्यूल होता है वो जब हार्ड वाटर की इम्प्योरिटीज़ जो कैल्शियम मैग्नीशियम आयंस होती हैं उनके साथ आ, मिलकर जो है वो एक इनसॉल्युबल प्रोडक्ट जिसे हम स्कम कहते हैं वो बना देता है। लेकिन ऐसा कोई इनसॉल्युबल प्रोडक्ट जो है वहाँ पर, यहाँ पर डिटर्जेंट्स जो है वो इस हार्ड वाटर की इम्प्योरिटीज़ के साथ मिलकर नहीं बनाते हैं। तो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ इसकी क्लीनिंग क्लीनिंग प्रॉपर्टी बेटर होने की यही है, ठीक है, कि because detergents do not form insoluble calcium and magnesium salts with hard water and hence can be used for washing. और हम इनको वॉशिंग के लिए, वॉशिंग पर्पज़ के लिए इस्तेमाल करते हैं डिटर्जेंट्स को इवन विद हार्ड वाटर के, मतलब अगर वाटर हार्ड भी हो तो भी हमें कोई दिक्कत नहीं होती है, हम उन्हें क्लीनिंग पर्पज़ के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। अनलाइक सोप, अनलाइक सोप मतलब सोप की तरह नहीं, ठीक है, a detergent can lather even well even with the hard water. कि देखो आपको मालूम है कि वाटर में सोप तो लेथर अच्छे से नहीं बना सकती, लेकिन यही इसी हार्ड वाटर में जो डिटर्जेंट है वो लेथर जो है वो झाग जो है वो अच्छी खासी बना सकता है। उसके बाद है बेटा नेक्स्ट पार्ट इसका advantages of detergents over soaps due to which they are replacing soaps as washing agents. तो मतलब क्या advantages है, क्या फ़ायदे हमें होते हैं डिटर्जेंट्स को इस्तेमाल करने आ, करते करते समय एज़ कंपेयर टू मतलब किसके बरक्स में, सोप्स के बरक्स में, जिनके कारण जो है वो सोप्स को रिप्लेस करते हैं एज वॉशिंग एजेंट्स, ठीक है। तो that means कि डिटर्जेंट्स को जिस हिसाब से हम फिर बेटर क्लीनिंग एजेंट्स मानते हैं एज़ कंपेयर टू सोप्स, तो क्या एडवांटेज आखिर हमें होता है डिटर्जेंट्स को इस्तेमाल करने से। तो इसका आंसर आप, ये भी आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है। Detergents are better clean washing agents are cleaning agents you can say than soaps because detergents can be used even with hard water. ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि हम इनको हार्ड वाटर के साथ भी यूज़ कर सकते हैं। वेयर एज अगर हम सोप्स की बात करेंगे, soaps are not use are suitable for use with hard water, कि हम सोप्स को हार्ड वाटर के साथ इस्तेमाल ही नहीं कर सकते। तो पहला कारण हम ये बता रहे हैं। दूसरा है बेटा कि detergents have a stronger cleaning action than soaps, और जो डिटर्जेंट्स के अंदर कैपेसिटी होती है, क्लीनिंग प्रॉपर्टी होती है, वो सोप्स के बनस्बत जो है वो ज़्यादा होती है, ठीक है। तीसरी चीज़ है detergents are more soluble in water than soaps, और डिटर्जेंट्स के अंदर जो प्रॉपर्टी सोलेबिलिटी की होती है, मतलब डिज़ोल्व होने की होती है, वो ज़्यादा होती है सोप्स के बरक्स में। उसके बाद है बेटा ये तो advantages थे वो हमने बता दिए। अब disadvantages हमें नुकसान क्या हैं डिटर्जेंट्स को आ, मतलब सोप्स के द्वारा। अगर हम सोप्स के बरक्स में डिटर्जेंट्स को इस्तेमाल करते हैं, डिटर्जेंट्स को हमने बहुत ज़्यादा सराहा कि ये बेटर जो है क्लीनिंग एजेंट्स माने जाते हैं एज़ कंपेयर टू सोप्स, तो इसके कुछ नुकसानात भी हैं। मतलब सोप्स के डिसएडवांटेज नहीं है बल्कि डिटर्जेंट्स के कुछ disadvantages भी हैं। तो an important disadvantage of detergents are over soaps is that some of the detergents are not biodegradable. हाँ, ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि बेटा कुछ डिटर्जेंट्स जो है वो हमारे पास बायोडिग्रेडेबल नहीं होता है, मतलब उनको माइक्रो ऑर्गेनिजम्स जो हैं वो डिकम्पोज नहीं कर सकते हैं। That is they they means वो जो डिटर वो जो डिटर्जेंट्स कुछ होते हैं they can not be decomposed by micro organisms like you can say bacteria हैं, yeast etcetera, and hence cause the water pollution. और इस तरह से जो है वो क्या करते हैं, वाटर पोल्यूशन करते हैं। कहाँ कहाँ पे, लैक्स में, रिवर्स में, ठीक है। How however all the soaps, अगर हम इसके बरक्स सोप्स की बात करेंगे तो सोप जितनी भी है, जितनी भी वैरायटी ऑफ सोप्स होती हैं वो बायोडिग्रेडेबल होती है, यानी वो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स उन्हें आराम से डिग्रेड कर सकते हैं, डिकम्पोज कर सकते हैं। And hence do not cause water pollution. और सोप्स यूज़ करते समय कोई भी वाटर पोल्यूशन का खदशा जो है वो नहीं रह सकता है। वेयर एज कि अगर हम डिटर्जेंट्स का इस्तेमाल करते हैं तो इसका ये एक डिसएडवांटेज रहता है कि डिटर्जेंट्स जो है वो वाटर पोल्यूशन करते हैं, और वाटर पोल्यूशन इस वजह से करते हैं कि वो वहाँ पे जो है नॉन बायोडिग्रेडेबल होते हैं, उनको माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो है वो डिकम्पोज डिग्रेड जो है वो नहीं कर पाते हैं, इस वजह से वो वाटर पोल्यूशन क्रिएट करते हैं। नेक्स्ट और लास्ट पार्ट है इस क्वेश्चन का बेटा, नेक्स्ट और लास्ट पार्ट इसका है सोप्स और डिटर्जेंट्स में आपको डिफरेंस भी पूछा जा सकता है, तो आप इनको यहाँ पे बता सकते हो, ठीक है। इनके मतलब दो कॉलम्स में आप लेके इनको सोप्स वर्सेस डिटर्जेंट्स डिटर्जेंट जो है वो डिफरेंस कर सकते हो। पहला डिफरेंस आप बताओगे कि इनकी डेफिनेशन क्या है। सोप्स आर सोडियम और potassium salts of long chain carboxylic acid, जिन्हें हम फैटी एसिड्स कहते हैं। The ionic group in soap is you know bond C O O negative and N A positive. Similarly आप यहाँ पे डेफिनेशन कहेंगे detergents are the sodium salt of long chain benzene sulphonic acid or long chain alkyl hydrogen sulphate, ठीक है। The ionic group in a detergent is you know bond S O three negative N A positive और bond S O four negative N A positive होता है, ठीक है। नेक्स्ट डिफरेंस आप बताओगे soaps are not suitable for washing purposes when water is hard. अभी बेटा हमने ऊपर भी बताया इस क्वेश्चन में कि why detergents are better cleaning agents than soap, उसमें भी हमने ये बात बताई। तो यहाँ डिफरेंस में भी हम कह रहे हैं कि सोप्स जो हैं ये सूटेबल वॉशिंग एजेंट्स नहीं होते हैं, सूटेबल वॉशिंग पर्पज़ के लिए इस्तेमाल नहीं होते हैं। कब? जब वाटर हार्ड होता है। डिटर्जेंट्स कैन बी यूज्ड हैं for washing even the when the water is hard. मतलब अगर हम डिटर्जेंट्स में यही प्रॉपर्टी देखेंगे तो अगर वाटर हार्ड भी हो तो तब भी हम डिटर्जेंट्स को आराम से इस्तेमाल कर सकते हैं वॉशिंग के लिए। थर्ड डिफरेंस है सोप्स आर बायोडिग्रेडेबल. अभी ये भी हमने पढ़ा बेटा disadvantages ऑफ डिटर्जेंट्स और सोप्स में कि सोप्स जो होती हैं वो डिटर बायोडिग्रेडेबल होती है, वो डिग्रेड हो सकती है माइक्रो ऑर्गेनिज्म से। लेकिन अगर हम देखते हैं डिटर्जेंट्स को तो detergents are not some some detergents, हम सारे not all but some some varieties of the detergents are not biodegradable. Okay, whereas fourth difference को अगर हम देखेंगे soaps have relatively weak cleaning action. मतलब अगर हम इनकी इसको देखेंगे, स्ट्रेंथ को देखेंगे कि किसके अंदर कितनी ज़्यादा क्लीनिंग क्लीनिंग कैपेबिलिटी या क्लीनिंग एक्शन है, क्लीनिंग प्रॉपर्टी है, क्लीनिंग कैपेसिटी है, तो सोप्स के अंदर अगर हम देखेंगे तो सोप्स है रिलेटिवली वीकर, ठीक है, या वीक क्लीनिंग एक्शन। और अगर हम बेटा डिटर्जेंट्स की बात करेंगे, detergents have strong cleaning action. जैसे अभी हमने ऊपर बताया कि why detergents are better cleaning agents, तो यहीं से पता चलता है कि डिटर्जेंट्स जो है वो ज़्यादा स्ट्रॉन्गर क्लीनिंग एजेंट्स माने जा सकते हैं as compare to the soaps. तो बेटा आज के लेक्चर में हम इतना ही पढ़ेंगे और ये जो आपका chapter carbon and its compound था ये इसी के साथ यहाँ पे आप ख़त्म हो जाता है। और नेक्स्ट लेक्चर में जो है हम मेटल्स एंड नॉन मेटल्स वाला चैप्टर जो है वो शुरू करेंगे, ठीक है। तो आज के लेक्चर में बेटा इतना ही, होप कि पूरा लेक्चर आपको समझ में आ गया हो। और आप से रिक्वेस्ट मैं करता हूँ कि आप लेक्चर को फर्स्ट टू लास्ट देखिए बेटा, ठीक है। तो आज के लेक्चर में इतना ही। Good bye, take care, stay fit and stay safe.